Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Microsoft Word के अंदर रहते हुए हम लोग किस तरीके से अपनी टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, जब हम लोग अपने डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट करते हैं तो कई बार हमें उसमें टेबल बनाने की रिक्वायरमेंट रहती है। सपोज दोस्तों, मैं एक एग्जांपल अगर आपके सामने रखता हूं, मेरे पास एक डॉक्यूमेंट बनना है और उस डॉक्यूमेंट के अंदर मुझे कुछ लोगों की डिटेल भी स्टोर करनी है। सपोज मैं एक नोट्स बनाने वाला हूं, कुछ डॉक्यूमेंट्स बनाने वाला हूं, उसमें ये कुछ इन्फॉर्मेशन, कोई नोटिस जो है वो मैं देना चाह रहा हूं और साथ में कुछ लोगों का नाम और साथ में उनका फोन नंबर भी मैं उसमें मेंशन करना चाह रहा हूं। तो मैं क्या करूंगा, एक डॉक्यूमेंट के अंदर ही अपनी एक टेबल क्रिएट कर लूंगा। अब उस टेबल में कितने फील्ड्स होंगे दोस्तों, मुझे ये पहले पता होना चाहिए और साथ में उसमें कितनी रो मुझे क्रिएट करनी है मुझे ये भी पता रखना है। साथ में हम लोग दोस्तों उसका फॉर्मेट जो है वो भी चेंज कर सकते हैं। तो मैं आपको दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, टेबल के ऊपर कैसे आप लोग मर्ज करते हैं, कैसे आप स्प्लिट करते हैं, टेबल के ऊपर होने वाली सारी की सारी एक्टिविटीज को दोस्तों आज हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर स्टार्ट करके दिखा देता हूँ पहले Microsoft Word. Microsoft Word दोस्तों जब स्टार्ट हो जाएगा अपने पास में, मैं इसके अंदर एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले लेता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों मुझे जाना है अपने इंसर्ट में, ठीक है। इंसर्ट टैब में आपको दोस्तों यहाँ दिखाई दे रहा है टेबल। आपको सिंपल सा काम करना है दोस्तों, इस टेबल के ऊपर क्लिक करना है। जब आप टेबल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको इंसर्ट टेबल के लिए आप देखेंगे यहाँ आपके सामने जो है कुछ ब्लॉक्स दिखाई दे रहे हैं। जिस ब्लॉक्स को आप जितना इसके ऊपर होवर करेंगे, मैं सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ, सिंपल सा होवर कर रहा हूँ, ठीक है, माउस उसके ऊपर लेके जा रहा हूँ बस। तो जितना आप दोस्तों छोड़ेंगे, कितने कॉलम या कितनी रो आप सेलेक्ट कर रहे हैं, बस यहाँ आप उतने ही रो या कॉलम जो है आपने सेलेक्ट किया उतने ही आप यहाँ पर अपने टेबल के अंदर रो और कॉलम इंसर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो है वो तीन रो और या चार रो और तीन कॉलम्स को यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। एक तरीका हो गया, इस तरीके से आप अपनी टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों एक और तरीका दिखा देता हूँ। मुझे क्या करना है, इंसर्ट में ही जाना है, इस टेबल पे ही जाना है। यहाँ पर दोस्तों मुझे ये होवर नहीं करके अपने पास ऑप्शन आ जाएगा इंसर्ट टेबल। देखिए ये सिंपल सा काम था, इसमें आपको होवर करना है, आपको टेबल मिल जाएगी। इसी तरीके से अगर आप इंसर्ट टेबल में आते हैं तो कुछ फीचर्स आपको ज्यादा मिल जाते हैं। जैसे कि ये आपसे पूछेगा कि आपको नंबर ऑफ कॉलम्स कितने चाहिए, तो आप यहाँ पर दोस्तों बता सकते हैं कि मुझे यहाँ पर चार कॉलम चाहिए। अच्छा, नंबर ऑफ रोज कितनी चाहिए, तो दोस्तों मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सपोज कि मुझे टेन रोज चाहिए। उसके बाद में ऑटोफिट बिहेवियर, तो जो कंटेंट होगा वो किसके अकॉर्डिंग चलेगा, तो फिक्स्ड कॉलम विड्थ, यानी कि जो चार कॉलम है आपकी जो विंडो है उसमें उसको डिवाइड बाय फोर कर लेगा और उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ पर अपने कॉलम्स की विड्थ सेट करेगा। आप चाह रहे हैं दोस्तों आपके केवल कंटेंट, यानी कि जितना कंटेंट आप लिखेंगे, अगर कंटेंट में चार छह आपने कैरेक्टर लिखे हैं तो उतनी ही विड्थ होगी, अगर आपने ज्यादा कैरेक्टर लिखे हैं तो ज्यादा उसकी विड्थ हो जाएगी। इसी टाइप से ऑटो फिट टू विंडो, जितनी आपकी विंडो है उसके अकॉर्डिंग फिर उसको सेट करेगा। तो बाय डिफॉल्ट दोस्तों फिक्स्ड कॉलम विड्थ लिखी होती है, आप इसी को रखें, इसी को सेलेक्ट करें।
इसी टाइप से आप यहाँ पर जो है इसको ओके कर सकते हैं। जब आप ओके करेंगे तो देखेंगे आपके पास टेबल बन जाती है। दोस्तों एक बहुत बड़ी चीज यहाँ पर आप देखिए, आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा डिजाइन और साथ में लेआउट, ठीक है, डिजाइन और लेआउट। अगर दोस्तों मैं, अच्छा एक चीज और बता देता हूँ, एक डिजाइन यहाँ भी दिख रहा है और साथ में एक डिजाइन यहाँ भी दिख रहा है, एक ही नाम के दो टैब दिख रहे हैं। तो ये जो दोस्तों डिजाइन आपके पास है, ये डिजाइन किससे रिलेटेड है? आपकी टेबल से। अगर आप टेबल के बाहर कहीं पर क्लिक कर देंगे तो देखेंगे आप यहाँ पर वो दोनों टैब जो डिजाइन और लेआउट के थे वो दोनों गायब हो चुके हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों कि ये यहाँ पर जो फिर से एक डिजाइन और लेआउट बनेगा वो कब बनेगा, जब आप टेबल में कहीं पर क्लिक करेंगे, टेबल सेलेक्ट है। जैसे मैंने फिर इस पर क्लिक किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास डिजाइन और लेआउट दोनों ऑप्शन फिर से आपको दिख रहे हैं। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर अपने पास जो डिजाइन और लेआउट आ रहे हैं इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मैं इसका फॉर्मेट भी चेंज कर सकता हूँ। जैसे दोस्तों यहाँ पर आ, मैं इस वाले टेबल पे आ जाता हूँ, इसके अंदर मैं क्या चाह रहा हूँ, कुछ बेसिक चीजें बता देता हूँ। जैसे दोस्तों आ, मुझे यहाँ पर ये जो रोज है, इस रो की इतने कॉलम्स जो है मैंने सेलेक्ट किए हैं, इसको मैं चाहता हूँ मर्ज करना। मर्ज मतलब उन सभी को एक ही कॉलम बना देगा इस टाइप से। तो आप क्या कर सकते हैं, मर्ज कर सकते हैं, ठीक है। मैं इधर कर लेता हूँ, जैसे कई बार अपन करते हैं ना, आ, स्कूल का नाम वगैरह आपको लिखना है तो आप सभी को एक साथ सेलेक्ट करके क्या कर सकते हो, यहाँ पर मर्ज कर सकते हो। देखिए ये मर्ज हो गया, ये पूरा एक ही कॉलम बन गया। इसी टाइप से अगर आप स्प्लिट करना चाह रहे हैं, जैसे कि इसको फिर आप दो पार्ट में डिवाइड करना चाह रहे हैं, हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली, ये आपके ऊपर है, तो आप यहाँ पर मर्ज के जस्ट पास है स्प्लिट। मर्ज कब एक्टिव होगा, जब आपने एक से ज्यादा सेल्स को सेलेक्ट किया है। सेल क्या होती है दोस्तों, तो ये आपके पास सारी की सारी रोज हैं और ये सारे ऊपर जो आप देख रहे हैं ये सारे आपके पास कॉलम है। जैसे ये, ये अपना एक अलग कॉलम है, ये अपना एक अलग कॉलम है और ये अपना एक अलग कॉलम है। जबकि रो क्या हो जाएगी, ये कंप्लीट आपके पास एक रो है, ठीक है। जबकि अगर अपन बात करेंगे इसके अकॉर्डिंग तो ये आपके पास क्या है, केवल एक सेल है। तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूं जिसको मैंने मर्ज किया था, इसको अब मैं स्प्लिट कर रहा हूं, ठीक है। स्प्लिट का मतलब क्या हो गया, स्प्लिट सेल मतलब इसके आप दो पार्ट बना सकते हैं, हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली आपके ऊपर है। तो दोस्तों मैं क्या करूं, नंबर ऑफ कॉलम्स, कितने कॉलम बनाने हैं, दो कॉलम बनाने हैं। अच्छा रोज कितनी रखनी है, एक ही रखनी है। तो मैं ओके करूंगा, आप देखेंगे इसके अंदर दोस्तों दो कॉलम्स बन चुके हैं, ठीक है। ये समझ में आ रहा होगा आपको हमने क्या करा है दोस्तों, केवल स्प्लिट किया है। पहले क्या किया था, मर्ज। मैं इसको फिर से क्या कर लेता हूँ, स्प्लिट कर लेता हूँ, ठीक है। आ, इसको तो मैं मर्ज कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों इसको मैं कर रहा हूँ स्प्लिट, तो इसका मतलब इसको दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैंने क्या कर दिया, स्प्लिट, ये समझ में आ गया होगा, स्प्लिट ये समझ में आ गया होगा, मर्ज कर दिया। इसी टाइप से दोस्तों कई बार हम लोग अपनी पूरी टेबल को भी स्प्लिट कर सकते हैं। बस सिंपल सा इस स्प्लिट टेबल के ऊपर क्लिक कर दो, ये ऊपर की टेबल अलग है, ये नीचे की टेबल आप देख सकते हैं अलग होगी।
ऐसे ही आप यहाँ पर कुछ चीजें इंसर्ट भी कर सकते हैं, इसी टाइप से आप इसके अंदर कुछ डिलीट भी कर सकते हैं। जैसे दोस्तों मैं चाह रहा था कि इसके जस्ट बाद में एक और मुझे रो चाहिए, तो देखिए एक तरीका तो ये है कि आप सबसे लास्ट वाले कॉलम में जाने के बाद एक और रो चाहते हैं सपोज, तो जैसे मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ, किसी का नाम लिख देता हूँ, ये देखने के लिए क्या कर रहे हैं। मैंने उसके बाद दोस्तों टैब दबा दिया है, जैसे टैब दबाएंगे आप देखेंगे आपके पास आगे कंटिन्यू डेटा आता जा रहा है। मैं यहाँ पर किसी का नाम लिख देता हूँ तुषार, फिर टैब दबाऊंगा एक और अपने पास रो आ जाएगी। इसी टाइप से अगर आपको लगता है दोस्तों कहीं पर आप सेलेक्ट कर लीजिए या इसके बाहर कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए और फिर दोस्तों अगर आप एंटर दबाएंगे तो वो उसके जस्ट बाद में आपके पास एक रो बना के देगी। ठीक है, मैंने क्या किया मैं फिर से दिखा देता हूँ, इस विनय के बाहर जा रहा हूँ इस रो के बाद, ठीक है, और फिर क्या कर देता हूँ एंटर दबा देता हूँ, तो क्या कर देगा विनय के बाद एक रो बना के दे देगा। सिंपल सा एंटर किया और मैंने कुछ नहीं किया है, ठीक है, तो वो आपको रो दे देगा। इस दर आप कुछ भी जो लिखना चाहें लिख सकते हैं। इसके साथ साथ आप यहाँ पर भी कहीं पर भी इवन की कहीं पर भी, जैसे अगर आप चाह रहे हैं इसके ऊपर एक और आपको रो चाहिए, ऊपर चाहिए इसके बाद चाहिए, तो इसके लिए भी आपके पास यहाँ ऑप्शन है, इसी में लेआउट में ही मिलेगा अगर आप टेबल सेलेक्ट कर चुके हैं तो। तो दोस्तों इंसर्ट अबो, इंसर्ट अबो क्या रो एंड कॉलम दिख रहा होगा इधर आपको, है ना, लेआउट के अंदर क्या है रोज एंड कॉलम्स। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं इंसर्ट अबो, इंसर्ट अबो आपके पास रो आ जाएगी। इसी टाइप से अगर आप यहाँ पर एक कॉलम चाह रहे हैं, ठीक है, तो कॉलम जो है लेफ्ट या राइट में आप ले सकते हैं, लेफ्ट में लेना है या राइट में लेना है, तो मैं यहाँ लेफ्ट में ले लेता हूँ, आपके पास एक कॉलम आ चुका है। ठीक है, तो आप यहाँ से जो है insert above, insert below, insert left, insert right, इसी टाइप से मर्ज, स्प्लिट ये आप कर सकते हैं। अगर दोस्तों कई बार आपको लगता है कि किसी जो, जो भी आपके चाहे जितने भी रोज हैं इन सभी रोज की आपको हाइट बढ़ानी है, तो दोस्तों यहाँ से आप उसकी हाइट बढ़ा सकते हैं। ठीक है, कहाँ से, आपके पास सेल साइज के अंदर लिखा होगा हाइट। इसी टाइप से अगर आपको लगता है विड्थ को चेंज करना है, ज़्यादा कम आप जितने भी करना चाह रहे हैं दोस्तों इस पर्टिकुलर कॉलम की जो भी आपने सेलेक्ट कर रखा है, तो उसके अंदर जितनी भी सेल्स थी उसको हम लोगों ने थोड़ा छोटा बड़ा कर दिया। अगर आपकी रिक्वायरमेंट हो तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। इसी टाइप से हम लोग यहाँ पर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट रो और डिस्ट्रीब्यूट कॉलम्स कर सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूट रो और डिस्ट्रीब्यूट कॉलम का मतलब क्या हो जाएगा कि आप यहाँ पर अपने कॉलम और रो को फिर से डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। इसी टाइप से जब हम लोग यहाँ कुछ लिखते हैं, सपोज कि मैं इसकी हाइट बढ़ा देता हूँ थोड़ी और आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। दोस्तों ये जो मैंने विनय लिखा है इसको मुझे कहाँ रखना है, इसके लिए अलाइनमेंट जैसे लेफ्ट में रखना है, ठीक है, या आपको सेंटर में रखना है या फिर आपको राइट में रखना है। तो कुल मिला के नौ ब्लॉक है। टॉप भी हो जाएगा आपके पास, सेंटर हो जाएगा और बॉटम हो जाएगा, उसके बाद भी लेफ्ट भी हो जाएगा, राइट भी हो जाएगा और सेंटर। तो आप यहाँ रखेंगे दोस्तों बीच में, इधर करेंगे, ठीक है, आपको कहाँ चाहिए सेंटर में भी लेफ्ट राइट या सेंटर, और बॉटम में आपको चाहिए लेफ्ट में, सेंटर में या फिर राइट में। तो जहां आप अपने टेक्स्ट को लेके जाना है आप लेके जा सकते हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों अपने पास टेक्स्ट का डायरेक्शन भी हमें चेंज करना पड़ता है, जैसे है ना बॉटम टू टॉप चाहिए आपको, तो आप यहाँ पर टेक्स्ट डायरेक्शन में भी जा सकते हैं। देखेंगे आपको अलग अलग डायरेक्शन मिल रहे हैं अलग अलग टाइप के, जैसे जैसे आप क्लिक करेंगे। अभी क्या है bottom to left, bottom to सॉरी टॉप टू बॉटम था, अभी क्या हो चुका है, ये बॉटम टू टॉप, ठीक है। इस टाइप से आप कन्वर्ट कर सकते हैं जैसा भी आप देखें। इसी टाइप से सेल मार्जिन है, आप जा रहे हैं कि सेल में कितना स्पेस देकर के वो लिखना है आपको, टॉप से कितना स्पेस देकर के लिखना है, बॉटम से कितना स्पेस देना है, लेफ्ट से राइट से कितना स्पेस देना है। जो आप यहाँ देख रहे हैं कि जो विनय आ रहा है वो कितना स्पेस छोड़ के आ रहा है, ठीक है। जैसे मैं इसको इधर लिख रहा हूँ तो आप देख सकते हैं ऊपर से बिल्कुल चिपका हुआ आ रहा है, मैं थोड़ा सा स्पेस छोड़ करके लिखना चाह रहा हूँ, थोड़ा सा इधर से छोड़ करके लिखना चाह रहा हूँ, तो वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। लाइक दोस्तों मैं यहाँ पर चाह रहा था लेफ्ट से वो इतना कुछ स्पेस छोड़ करके फिर लिखे, ओके। तो आप देखेंगे यहाँ से वो इतना स्पेस छोड़ करके फिर लिख रहा है। मार्जिन सेल के अंदर भी आपको कितना स्पेस छोड़ के फिर कुछ लिखवाना है। कई बार क्या होता है हम लोग कुछ कंटेंट लिखते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख रहा था लाइक अमन या फिर विनय, या फिर दोस्तों मैं लिख देता हूँ तुषार, या फिर मैं जाकर के लिख देता हूँ राहुल, या फिर मैं जाके लिख देता हूँ नीरज। तो ये जो आपने कंटेंट लिखे हैं आप चाहते हैं इनको भी सॉर्ट करना, तो आप सॉर्ट कर सकते हैं असेंडिंग या फिर डिसेंडिंग। तो देखिए इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए अच्छा यहाँ पर जो है वो कुछ मैंने आ, एक काम कर लेता हूँ, यही कंटेंट मैं यहाँ से हटा करके थोड़ा सा नीचे की तरफ लिख देता हूँ इधर, ठीक है। एक चीज़ और दिखा देता हूँ, सपोज कि यहाँ पर आप लोगों ने सीरियल नंबर भी डाल रखे हैं, ठीक है। ये आपके पास जो है वो सीरियल नंबर था और इसमें हम लोगों ने जाके लिख रखा है वन टू थ्री फोर फाइव इस टाइप से। यहाँ हम लोगों ने जाकर लिख दिया है सपोज की नेम, ठीक है। यहाँ पर ऐसे ही एड्रेस और यहाँ पर जाकर लिख देता हूँ फोन नंबर। अब देखिए ये वाली जो सेल्स है ना, ये या फिर कंप्लीट रो को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो डिलीट करने के लिए यहाँ डिलीट पे जाना है आपको। डिलीट क्या करना है आपको, सारे की सारी रोज, ये देखिए कंप्लीट डिलीट हो गया। अब मुझे क्या करना है दोस्तों, इसको सेलेक्ट करना है और सॉर्टिंग पे जाके क्लिक करना है। जब आप सॉर्टिंग पे जाओगे तो पूछेगा कौन से कॉलम वाइज करना है, ठीक है। तो मैं फर्स्ट कॉलम वाइज कर रहा हूँ, सेकंड कॉलम वाइज कर रहा हूँ, किसके अकॉर्डिंग करना है, तो मैं यहाँ पर दोस्तों ले रहा हूँ कॉलम टू के अकॉर्डिंग, मतलब नेम के अकॉर्डिंग। और देन इसके बाद मैं असेंडिंग ले रहा हूँ, सेलेक्ट कर रहा हूँ और अब आप देखेंगे तो आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, ये जो कंटेंट था वो आपका उसके अकॉर्डिंग चेंज हो रहा है। हालांकि मैंने यहाँ पर हेडिंग को इसके अंदर सेलेक्ट कर लिया था, अगर आप हेडिंग को सेलेक्ट नहीं करेंगे तो फिर वो इस तरीके से आप इसको सेलेक्ट करेंगे और फिर आप जाकर क्या कर देंगे यहाँ पर असेंडिंग, ठीक है, असेंडिंग डिसेंडिंग जो भी आपको करना है, ए टू जेड या जेड टू ए। तो आप सिंपल सा है ओके बटन पे क्लिक कर दीजिए। अगर हम लोगों ने यहाँ पर हेडर रो पहले सेलेक्ट कर रखी होती तो दोस्तों फर्स्ट वाली लाइन को छोड़ देता ये, ठीक है। मैं इसको ओके कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप देखेंगे ए एन आर टी और वी इस टाइप से उसने उसको सेट किया है और साथ में आपका सीरियल नंबर भी चेंज हुआ है। जब आप सॉर्टिंग करते हैं तो फिर दोस्तों पूरा रिकॉर्ड आपको एक साथ सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। इसी टाइप से अगर आप देखें तो आपके पास कुछ और ऑप्शंस भी हैं, जैसे यहाँ देखेंगे तो आपको कुछ इरेज करना है, ड्रॉ करनी है टेबल, आप टेबल की कोई प्रॉपर्टी देखना चाह रहे हैं, उसकी व्यू ग्रिड लाइन करना चाह रहे हैं, ऐसे कुछ ऑप्शंस आप यहाँ पर लेआउट में देखते हैं।
दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग कुछ कंटेंट कॉपी पेस्ट करते हैं, हमारे पास कुछ डेटा पहले से लिखा होता है लेकिन वो टेबल फॉर्मेट में नहीं होता है। अगर आपको लगता है एक टेबल फॉर्मेट में आपको उसको बनाना है, जैसे कि मैं यहाँ पर जाकर के लिख देता हूँ नेम और यहाँ जाकर के लिख देता हूँ प्रॉपर्टीज, ठीक है, इसी टाइप से यहाँ लिख देता हूँ सपोज कि विनय, आ, ऐसे कुछ भी नाम, ठीक है। आ, एक काम करता हूँ, इसके जगह जाके लिख देता हूँ एड्रेस, ठीक है, और इसके बाद विनय और इसके बाद जाकर के लिख देता हूँ ऐसे ही पावटा। इसके बाद इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ जाता हूँ और यहाँ जाकर के लिख देता हूँ ऐसे ही कुछ नाम, जैसे कि तुषार और ऐसे ही जालोरी गेट, ठीक है। इसी टाइप से मैं लिख देता हूँ योगेश और योगेश को जाकर के लिख देता हूँ ऐसे ही सोस्ती गेट, ऐसे ही कुछ एड्रेस में डाल देता हूँ, ठीक है। इसी टाइप से मैं लिख देता हूँ कि नवीन और यहाँ लिख देता हूँ रातानाडा। तो देखिए ये जो कंटेंट आया ना, मैं चाहता हूँ इस कंटेंट के ऊपर, वैसे भी टेबल तो है नहीं, मैंने बस बस टैब दबाया। तो दोस्तों टैब की को यूज करते हुए भी हम लोग यहाँ पर जो है एक टेबल बनाने की कोशिश करें। एक्चुअल में टेबल फॉर्मेट तो है ही नहीं है। अगर आपको लगता है टेबल फॉर्मेट बनाना है तो आप वो भी कर सकते हैं। देखिए क्या करना है, इंसर्ट में ही जाना है, इस टेबल में ही जाना है, नीचे आपको ऑप्शन दिखाई देगा, देखिए कन्वर्ट text to table, आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। देखिए ऑटोमेटिक टैब को सेलेक्ट करा है क्योंकि हमने टैब दबाया और उसने रिकॉग्नाइज भी कर लिया। कितने टैब के अकॉर्डिंग, तो ये बोल रहा है नंबर ऑफ कॉलम्स दो हैं। आप चेंज करना चाहो तो कर सकते हैं, फिर वो ब्लैंक पड़ा रहेगा। तो आप यहाँ पर टू ही इसी को सेलेक्ट रखें। आप जैसे ही ओके करेंगे आप देखेंगे दोस्तों आपके पास सारा डेटा टेबुलर फॉर्मेट में हो चुका है। और ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आपके पास कोई टेबल बनी हुई पड़ी है, आप चाहते हैं उसको टेबल फॉर्मेट में नहीं रखना है, केवल टैब के साथ आपको रखना है, स्पेसेस के साथ रखना है, डैश के साथ रखना है सेपरेट करने के लिए, तो आप वो भी कर सकते हैं। उसके लिए आपने यहाँ देखा था लेआउट के अंदर ऑप्शन था कन्वर्ट टू टेक्स्ट, जो टेबल है वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगी और टेक्स्ट आपका टेबल में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी टाइप से अगर आप यहाँ पर इस टेबल के अंदर कोई फॉर्मूला यूज करना चाहते हैं, कुछ बेसिक जैसे एवरेज है, सम है, काउंट है, तो वो भी आप यहाँ यूज कर सकते हैं। हालांकि उतने अच्छे नहीं है जितने कि अच्छे आप एक्सेल में उनको यूज कर सकते हैं, बट फिर भी कुछ बेसिक फंक्शंस हैं जो आप चाहें तो यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसी टाइप से आपके पास यहाँ पर जो है वो कुछ ये ऑप्शंस थे। इसके साथ साथ अगर आप डिजाइन पे आते हैं तो दोस्तों डिजाइन में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास पहले से कुछ डिजाइन्स अवेलेबल है। आप अपने टेबल की कौन सी डिजाइन रखना चाह रहे हैं, जैसे कि सपोज मैं इस पे आता हूँ तो दोस्तों आपके टेबल की डिजाइन चेंज हो चुकी है। इसी तरीके से अगर आपको कोई दूसरी डिजाइन अच्छी लग रही है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, किसी और को लेना चाह रहे हैं आप उनको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जो भी डिजाइन आप सेलेक्ट करेंगे दोस्तों वो शेडिंग या वो जो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर रहे हैं जो भी डिजाइन, वो डिजाइन अपनी वहां पर क्रिएट हो जाएगी, ठीक है, जैसे भी आप देखना चाह रहे हैं। तो मैं यहाँ पर जो है डिजाइन देख रहा था, इस डिजाइन में अगर आप देखें तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा शेडिंग, जो आपकी रो सेलेक्टेड है उसके अंदर आप शेड डालना चाह रहे हैं आप शेड डाल सकते हैं।
इसी तरीके से ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, इसके ऊपर अगर आपको बॉर्डर रखना है, नहीं रखना है, कैसा बॉर्डर रखना है, वो भी सारी चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। आप यहाँ पर बॉर्डर ले रहे हैं, बॉर्डर किस टाइप का होगा, चारों साइड में रखना है आपको, कुछ इस टाइप से आपने इसके ऊपर बॉर्डर अप्लाई कर दिया है, ठीक है। तो बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, बॉर्डर पेंटर है या फिर बॉर्डर का कलर क्या रखना चाहते हो, अभी जैसे ब्लैक है, आप कोई दूसरे टाइप का बॉर्डर लेना चाह रहे हो, आप उसको सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। जो भी आप जिसके ऊपर जो अप्लाई करोगे वो आपका कलर वगैरह सब सेलेक्ट कर लेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने ये देख लिया है कि यहाँ पर हम लोग टेबल कैसे क्रिएट कर रहे हैं, टेबल के साथ साथ हम लोग उसके ऊपर लेआउट कैसे क्रिएट कर रहे हैं, कैसे हम लोग उसकी रोज को, कॉलम्स को यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, कैसे इंसर्ट कर सकते हैं, कैसे मर्ज कर सकते हैं, कैसे हम लोग जो है वहाँ इसको स्प्लिट कर सकते हैं। इसी टाइप से उसकी हाइट बढ़ाना, विड्थ बढ़ाना, इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर उसका अलाइनमेंट है, टेक्स्ट डायरेक्शन है, बहुत सारी चीज़ों को दोस्तों हम लोग यहाँ पर अभी डिस्कस कर रहे हैं। तो आई होप दोस्तों ये जो टॉपिक है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा, टेबल और टेबल से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक्स। तो इस तरीके से दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.